हेलो फ्रेंड, मैं दीपक उपाध्याय स्वागत करता हूं आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनालिसिस ऑफ स्टॉक्स। तो फ्रेंड आज हम यहां पे डिस्कस कर रहे हैं आरईसी लिमिटेड शेयर का टेक्निकल एनालिसिस। तो फ्रेंड आज के दिन यहां पर देख रहे हैं लगभग ढाई परसेंट से ज़्यादा की गिरावट हो चुकी है, एक सौ बत्तीस रुपये के आसपास स्टॉक अभी ट्रेड करता हुआ हमें दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड आगे यहाँ पर क्या रणनीति लगाना चाहिए, तो फ्रेंड यहाँ पर मैं आपको कहना चाहूँगा इस स्टॉक में अभी तो आपको अवॉइड करना होगा। उसका कारण आप समझिएगा। यहाँ पर आप ध्यान से देखेंगे आपके सामने जो चार्ट प्रेजेंट किया गया यह है डे कैंडलस्टिक पैटर्न चार्ट। यहाँ पर एक कैंडल एक दिन को रिप्रेजेंट कर रही है। नीचे की तरफ अगर आप देखें तो एक सौ दस रुपए से जब ब्रेकआउट लिया गया था तो स्टॉक कहां तक की तेजी दिखाता है, तो आप यहां पर देख सकते हैं लगभग एक सौ पंद्रह रुपए तक की तेजी आने के बाद स्टॉक एक बार फिर से नीचे की तरफ एक सौ दस पे गया था। ये देखिएगा यहाँ से स्टॉक में तेजी आई और ये तेजी स्टॉक को लेकर के जाती है एक सौ पच्चीस रुपये तक। मतलब यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो एक सौ दस रुपये से एक सौ पच्चीस रुपये पंद्रह पॉइंट की इस रेंज के अंदर स्टॉक यहाँ पर ट्रेड करता हुआ आपको दिखाई दिया। ये देखिएगा एक सौ पच्चीस रुपये पे फिर से रेजिस्टेंस आने को स्टॉक में होती है गिरावट। कहाँ तक की हुई थी ये गिरावट, तो लगभग लगभग एक सौ दस रुपये तक स्टॉक एक बार फिर से आपको गिरता हुआ यहाँ पर दिखाई देता है। यहाँ पर आप देखेंगे फिर से स्टॉक के अंदर आपको तेजी दिखाई देती है और फिर स्टॉक जब गिरा तो कहाँ तक की गिरावट आती है एक सौ दस रुपये तक। मतलब यहाँ पर देखा जाए तो पंद्रह पॉइंट में स्टॉक यहाँ पर काम कर रहा था, नीचे की तरफ एक सौ दस रुपये का सपोर्ट और ऊपर की तरफ अगर बात करें तो एक सौ पच्चीस रुपये का आपको यहाँ पर रेजिस्टेंस देखने को मिल जाता था। ये देखिएगा अभी तक यहाँ पर ब्रेकआउट नहीं हुआ था। अब आप देखेंगे यहाँ पर गिरने के बाद एक सौ पंद्रह तक की गिरावट होती है, स्टॉक फिर से ऊपर की तरफ आपको जाता हुआ दिखाई देता है एक सौ पच्चीस रुपए तक। और ये देखिए ये स्टॉक गिरा यहाँ पर, यहाँ से स्टॉक में आपको फिर से तेजी दिखाई दी एक सौ पच्चीस रुपये तक की और एक सौ पच्चीस रुपये पे यहाँ पर फाइनली हुआ ब्रेकआउट और इस ब्रेकआउट के बाद फिर से पंद्रह पॉइंट स्टॉक ऊपर की तरफ गया। ये देखिएगा एक सौ पच्चीस रुपये से एक सौ चालीस रुपये तक, ये देखिए, और यहाँ से स्टॉक फिर से नीचे आ रहा है। अब आप देखेंगे इतने सारे रेजिस्टेंस अगर स्टॉक ने ऊपर की तरफ लिए थे किस प्राइस पॉइंट पे, एक सौ पच्चीस रुपए पे, तो डेफिनेटली यदि गिरावट होती है तो स्टॉक आपको फिर से आता हुआ दिखाई दे सकता है एक सौ पच्चीस रुपए तक। इसलिए रिकमेंड करूंगा कि अभी आपको कोई भी फ्रेश एंट्री यहाँ पर नहीं लेना। यदि स्टॉक एक सौ पच्चीस पे आने के बाद फिर से यदि यहाँ से ऊपर की तरफ रिवर्सल दिखाता है डेफिनेटली बाइंग कर सकते हैं। नीचे की तरफ एक सौ बीस रुपए का स्टॉप लॉस रख करके वो टारगेट आपका रहेगा एक सौ चालीस। लेकिन वो बाइंग कब होगी, जब एक सौ पच्चीस पे रिवर्सल आता है तब। एक सौ पच्चीस पे रिवर्सल नहीं आया और स्टॉक अगर यहाँ से गिरावट करके अपनी पुरानी रेंज में लौटता है तब हम यहाँ पर कोई भी बाइंग नहीं करेंगे। स्टॉक डेफिनेटली अनडाउटली बहुत ही फंडामेंटली स्ट्रांग है। उसके बावजूद मैं कहूँगा कि अभी आपको बाइंग नहीं करना। स्टॉक ऑल ओवर ज़्यादा चल चुका है, ऊपर की तरफ जा चुका है, अब इसमें गिरावट पॉसिबल है और गिरावट अगर होती है तो लगभग लगभग आपको एक सौ पच्चीस रुपए तक की गिरावट यहाँ पर देखने को कम से कम मिल सकती है। तो फ्रेंड ये था हमारा technical view R E C limited share को लेकर के। इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you so much for watching this video.